आमतवर पर भारती घरों में तेल का बड़ा उपयोग होता है क्योंकि हम विभिन प्रकार के वेंजन बनाते हैं विबन प्रकार की चीज़े हमें अच्छे लगती हैं हमारे इतने तीज तेवहार हैं कि उसमें तेल की अधिकता तो रहती ही है क्योंकि तेल सी बनी चीज़े हमें पसंद है लेकिन जिस तरीके से तेल का भाव आस्मान छू रहा है उसने भी लोगों के बजट को बिगार दिया है ऐसे में कीमत पर लगाम कसने के लिए सरकार ने इसके आयाद पर लगने वाले एग्री सेज को घटा सकती है सरकार कूट पॉम आयल, तालका तेल, सनफलावर, सूरज मुखी और सोय आयल के आयाद पर लगने वाले एगरी कल्चरल इंफरेस्ट्रक्शर एंड डवलोपेंड सेज को घटा सकती है इससे कीमत में गिरावाट आएगे और आम जंता को थोड़ी रहात मिल सकती है तेल का भाव इस समय पीछले 5 सालों के उच्चतम स्तर पर है एगरी कल्चर इंफराक को डवलप करने के मकसद से सरकार ने बजट साल 2020 में एगरी सेज सुरू किया था इस समय पाउम आयल पर एगरी सेज 17.50 फीसीदी और सूरज मुखे एवन सोय बिन तेल पर 20 फीसीदी है भारत अपनी जरूत का 60 फीसीदी एडिबल ओयल आयात करता है हर साल करीब 75,000 का रुपे का एडिबल ओयल इंपोर्ट किया जाता है सरकारी आकडों की माने तो पिछले एक साल में खाने की तेल की कीमत में 55.55 फीसीदी की तेजी आई है सरकार ये भी कहती ही कि केंदर सरकार लगातार जो है कीमतों पर नजर बनाए हुए लेकि नजर बनाने के बाद भी कीमते लगातार उचाल मान रही है रिटेल में 91 तेल की कीमत 140 रुपे के पार पहुँच गई है पिछले साल मई के पहले सब्तामिय 90 रुपे की स्थर पे थी पॉम आयल की बात करें तो पिछले एक साल में 52 फिसीदी की तेजी आई है पिछले साल मई के पहले सब्तामिय सका भाव 87 रुपे था जो बढ़कर 133 रुपे पहुंच गया है सोयबीन तेल 105 रुपे से 133 रुपे पहुंच गया है मस्टर्ड आयल 49 प्रतिशत की तेजी आई है और 102 रुपे के मकाबले 144 रुपे की इस तरवर पहुंच चुका है मौक फली के तेल में 38 फीसीदी का उचाल आया है और 130 रुपे के मकाबले 180 रुपे तक पहुंच चुका है ज़िस सरकार एगरी सेज को घटाती है तो निश्य दूप से आम लोगों को लाब मिलेगा क्योंकि तेल का उप्योग हमारे घरों में होता है और तेल की कीमतें आस्मान छू रही है अगर आपको हमारा वीडियो चल लगाए तो फेस्बूक पेज़ पर लाइक करें और यूट्यूब पर सबस्क्राइब करें एक इस पश्च सोच यहाँ है हर परिवर्तन की खबर यहाँ है हर लोगों की बलंद आवाज यहाँ है राज्ञिती खेल फिल्म अद्योग विग्यान की हर बात यहाँ है हर अधिकारों की बात यहाँ है अन्याए के खिलाब संघर्ष यहाँ है हर करतवियों की बात यहाँ है यहाँ है ललुराम.com सच कहेंगे ललुराम